हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम विनीत पांडे और आप देख रहे हैं 2Pi classes. बच्चों class 6 मैथमेटिक्स में यहां पर इस क्लास में हम क्या पढ़ेंगे, ये जो पैराग्राफ दिया है ना आपका, देखिए सेक्शन 1.3 में लार्ज नंबर इन प्रैक्टिस में ये जो पैराग्राफ लास्ट में दिया हुआ है इसमें कुछ बातें बताई गई हैं, यानी कि meaning of kilo, meaning of centi and meaning of milli को हम पढ़ेंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, यानी कि एक बात मैं आपको पहले ही बता देता हूं कहां से कहां तक, यहां से यहां तक हम पढ़ने जा रहे हैं और इसका मीनिंग हम समझने जा रहे हैं। यहां से लेके यहां तक NCERT आपको क्या सिखाना चाहता है। तो आइए बच्चों स्टार्ट करते हैं। आप अपनी कॉपी में हेडिंग लगा सकते हैं और मेरे साथ साथ सीखते भी रहिएगा। हेडिंग लगाइए कॉपी में, meaning of kilo, centi and milli. ठीक है ना, किलो का मीनिंग क्या है, सेंटी का मीनिंग क्या है और मिली का मीनिंग क्या है। तो सबसे पहले देखते हैं बच्चों मीनिंग ऑफ किलो। ठीक, तो किलो का मतलब क्या होता है, जैसा कि आपको पता है कि किलो, सेंटी और मिली में, ठीक है, सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट कौन सा होता है, मिली। ये बात मैं आपको पहले की क्लासेस में भी बता चुका हूं। तो milli is the smallest unit, आपको पता है milli is the smallest unit and kilo is the greatest unit, ये बात आपको पता है। मतलब अगर मैं ऑर्डर लिखना चाहूं तो ऑर्डर कुछ इस तरीके से होगा, सबसे छोटा आपका मिली, मिली आपका सबसे छोटा, ठीक है, उससे बड़ा यूनिट होता है आपका सेंटीमीटर और उससे बड़ा हालांकि होता है मीटर। वहां भी हम लेंथ में नहीं जा रहे हैं, बस अभी हम कुछ शब्दों को देख रहे हैं जो बार बार आ रहे थे, जैसे कि मिली, सेंटी और किलो। ठीक, सो मिली, मिली से बड़ा होगा आपका क्या, सेंटी, ठीक, और सेंटी से बड़ा होगा आपका क्या, किलो। ठीक, तो ये मैंने कैसा लिखा है, इंक्रीजिंग ऑर्डर, छोटे से बड़े की तरफ इंक्रीजिंग ऑर्डर है या असेंडिंग ऑर्डर है, इंक्रीजिंग ऑर्डर, इंक्रीजिंग या असेंडिंग ऑर्डर है। ठीक, इसमें आपका जो मिली हो गया, ये हो गया स्मॉलेस्ट, ठीक, उससे बड़ा सेंटी और सबसे बड़ा आपका किलो, किलो हो गया आपका क्या, ग्रेटेस्ट, ग्रेटेस्ट मतलब सबसे बड़ा। ठीक है स्टूडेंट्स, अब देखते हैं कि किलो का क्या मतलब होता है। तो आप अगर ध्यान दोगे तो आपकी बुक में क्या लिखा हुआ है, ध्यान दें, kilo shows thousand times greater. अब इस बात का क्या मतलब है, kilo shows thousand times greater. So kilo shows shows thousand times greater, इस स्टेटमेंट का क्या मतलब है? ठीक है, देखिए इसका मतलब है, आइए एग्जांपल लेके समझते हैं। सबसे पहले हम लेंथ का एग्जांपल लेते हैं, किसका, लेंथ का। ठीक है, जैसे कि हमने क्या सीखा है बच्चों, हमने सीखा है कि वन किलोमीटर, लेंथ की यूनिट याद है ना आपको, kilometre, metre, centimetre. So one kilometre is equals to one thousand metre होता था। ठीक, अब इसका मीनिंग समझिए, वन किलोमीटर, वन किलोमीटर को ही किलोमीटर भी बोला जाता है, क्योंकि वन, वन वन किलोमीटर लिखो या किलोमीटर लिखो, बात सेम है, ठीक। तो अगर आप देखोगे तो यहां किलो लग गया है, क्या लग गया है? किलो। तो किलो का मतलब क्या है? वन थाउजेंड मीटर को आप क्या लिख सकते हो? वन थाउजेंड इंटू, ये मैंने आपको पहले भी सिखाया है, वन थाउजेंड को हम वन थाउजेंड इंटू वन लिख सकते हैं, बताइए भाई। वन थाउजेंड इंटू वन, वन थाउजेंड ही तो होता है, तो ये वाले वन थाउजेंड को वन थाउजेंड इंटू वन लिख दिया, ठीक है ना। और ये इस तरीके से। अब आप समझो जरा, यहां से क्या आया, मैं लिख देता हूं वन, देखो किलो लग गया, किलो का मतलब थाउजेंड टाइम्स ग्रेटर, तो one kilometre is equals to one thousand times, multiply को हम क्या पढ़ते हैं, टाइम्स वन मीटर। अब समझिए जरा, अब समझिए इस स्टेटमेंट का मतलब क्या है। ये देखिए, इस स्टेटमेंट का मतलब क्या है, इस स्टेटमेंट का मतलब है कि वन किलोमीटर का जो लेंथ होता है ना, वो वन मीटर के लेंथ से थाउजेंड टाइम्स बड़ा होता है। मतलब वन मीटर लगभग इतना होता है, हंड्रेड सेंटीमीटर के इक्वल। तो वन मीटर का एक फीता ले लीजिए। देखिए मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। मान लो ये आपका घर है, जस्ट एग्जांपल दे रहा हूं। मान लीजिए आपका होम पॉइंट ए पे आपका घर है, यहां पर आपका घर है, जी एच ए आर घर मान लो, और ये स्टेशन है, पॉइंट बी पे क्या है, स्टेशन है। जस्ट एग्जांपल दे रहा हूं, ऐसा सोचो, अरे ऐसा सोचो, अब सब लोग सोचने लगेंगे क्या सबके घर में ऐसा होगा, नहीं, एग्जाम्पल दे रहा हूं। चलो मेरे घर को ले लो, मेरे घर से जो स्टेशन है वो वन किलोमीटर है। मेरे घर से स्टेशन की जो लेंथ है, यहाँ की जो डिस्टेंस है ए से बी, ये पता है कितनी है, वन किलोमीटर है। अब इस बात को अगर समझना है तो मैं कैसे समझूंगा, मैं वन मीटर का एक रॉड लेके आऊंगा, रॉड वन मीटर लेंथ का एक रॉड लेके आऊंगा, कितना, one metre rod, one metre length का, और मैं अपने घर से सीधा रखना शुरू करूंगा इस रॉड को। ऐसे देखो, एक बार तो एक मीटर हो गया, दो बार रखा तो दो मीटर हो गया, तीन बार रखा तो तीन मीटर हो गया, चार बार रखा तो चार मीटर हो गया, पांच बार रखा, ऐसे करते करते वन मीटर लेंथ को मैं कितनी बार रखूंगा, एक हजार बार, वन थाउजेंड टाइम्स रखूंगा, तब जाके मैं स्टेशन पे पहुंचूंगा, तब जाके मैं स्टेशन की लेंथ को कवर करूंगा, यानी कि यहां से लेके यहां तक। ओके, आपको वन किलोमीटर को मेजर करने के लिए, वन किलोमीटर को मेजर करने के लिए आपको वन मीटर को कितनी बार लेना पड़ा, वन मीटर लेंथ को कितनी बार लेना पड़ा, तो जवाब है थाउजेंड टाइम्स आपको लेना पड़ा। तो बस वही चीज है कि वन मीटर का लेंथ जितना भी होता है ना, वन मीटर का लेंथ जितना भी होता है, तो उसका अगर वन थाउजेंड टाइम्स करोगे तो वन किलोमीटर आएगा। इसलिए आपकी बुक में लिखा हुआ है क्या कि one kilo is thousand times greater than thousand times greater, ऐसा लिखा हुआ है ना। अब यहीं पर आप लेंथ के बारे में पढ़ा, अब अगर आप वेट के बारे में पढ़ोगे तब वेट के बारे में पढ़ते हैं तो वेट में आपने पढ़ा था one kilogram is equals to one thousand gram, ठीक है ना।
One kilogram is equals to one thousand gram, ये आपने पढ़ा था, जी का मतलब ग्राम, तो वन किलो, किलो का मतलब ही थाउजेंड होता है ना। सो, इसको हम क्या लिखेंगे, थाउजेंड को वन थाउजेंड इंटू वन और वन ग्राम को ब्रैकेट में कर लेंगे, मतलब वन ग्राम जितना भी वेट होता है या जितना भी मास होता है, ठीक है, वन ग्राम बहुत छोटा मास होता है, पता है आपको, ठीक है, बहुत छोटा मास होता है या बहुत छोटा वेट होता है वन ग्राम, वन ग्राम बहुत हल्का होता है, ठीक। सो वन ग्राम जितना भी होता है, ठीक। अब मैं आपको थोड़ा फील करा देता हूँ, एक बर्फी लीजिए, बर्फी, या आप ऐसे नहीं, ऐसे आप, हाँ ठीक है, एक बर्फी लो, बर्फी का बस अंदाज़ा लगवा रहा हूँ, बर्फी का कॉर्नर तोड़िए, कॉर्नर तोड़िए, ये बर्फी होती है ना खाने वाली, इसका कॉर्नर एक तोड़ो, यहाँ से छोटा सा टुकड़ा तोड़ो, वो लगभग एक ग्राम का होगा, है ना, अंदाज़ा लगवा रहा हूँ। डिजिटल मशीन आती है आजकल, तो वहाँ पे आप मेजर कर सकते हो, वन ग्राम देख सकते हो कितना मास होता है ना, कितना वेट होता है, ठीक है। तो जितना भी वो होता है, अगर उसका एक हज़ार टाइम्स कर दोगे, उसका वन थाउजेंड टाइम कर दोगे तो वन किलोग्राम आ जाएगा। मतलब जब आप वन किलोग्राम बर्फी लेके आओगे तो आपके पास बहुत सारी बर्फी होती है, मतलब इस कॉर्नर में, इस कॉर्नर का मास कितना है या वेट कितना है, वन ग्राम, तो इसका हजार गुना बर्फी आप लेके आते हो, थाउजेंड टाइम्स, तो यही है। तो इसलिए किलो का मतलब क्या होता है, थाउजेंड टाइम्स, ठीक है, ग्रेटर, तो किलो का मतलब होता है थाउजेंड टाइम्स ग्रेटर, बस यही है। अब यहीं पे अगर आप मतलब समझे कि जो वन किलोग्राम है वो वन ग्राम का वन थाउजेंड टाइम करने पर मिलता है, मतलब वन ग्राम वेट जितना होता है उसका हजार गुना वेट ले लो, उसका थाउजेंड टाइम, यानी वन ग्राम को हजार बार ले लो, वन ग्राम लो, फिर वन ग्राम लो, फिर वन ग्राम लो, फिर वन ग्राम लो, तो जो वेट बनेगा वो वन किलोग्राम होगा, ठीक। अब बात करते हैं हम किसमें, कैपेसिटी में। कैपेसिटी मतलब याद है वॉल्यूम ऑफ लिक्विड, वॉल्यूम के बारे में बात करते हैं। तो वहां पर मैंने आपको पढ़ाया था, एक बिस्लरी का मैंने एग्जाम्पल दिया था, अगर आपको याद हो, ठीक। तो ये बिस्लरी की वाटर बॉटल है मान लीजिए इस तरीके से, और इसका वॉल्यूम कितना है, वन लीटर, कितना, वन लीटर। और ये आपके पास एक टैंक है, ये एक टैंक है, टैंक में आप पानी भर सकते हो मान लो, और इस टैंक का जो वॉल्यूम है, मतलब इसमें जो पानी आता है इस क्यूबॉइडल टैंक में, ये टैंक है इस तरीके से क्यूबॉइड शेप का, इसको क्यूबॉइड बोलते हैं। ये जो क्यूबॉइडल टैंक है, मान लो इसमें कितना पानी आता है पता है, इस बॉटल से, जिस बॉटल का वॉल्यूम वन लीटर है, मतलब इसमें कितना पानी, वन लीटर, तो इस बॉटल से इसको भरने में अगर आप एक हज़ार बॉटल पानी डालते हो, मैं एग्जांपल दे रहा हूं जस्ट, तो इसमें कितना पानी आ गया, वन थाउजेंड लीटर पानी आ गया। और वन थाउजेंड लीटर ही किसके इक्वल होता है, वन किलो लीटर के इक्वल होता है, वन किलो लीटर के इक्वल होता है। ठीक, कहने का मतलब क्या है, कहने का मतलब ये है, ये लीजिए कि वन किलो लीटर, अब देखो किलो लग गया तो वन किलो लीटर लीटर का थाउजेंड टाइम्स होता है, यानी कि वन किलो लीटर में वन थाउजेंड लीटर होते हैं, यानी कि वन किलो लीटर, स्पेलिंग देख लेना आप यहाँ पे गलत हो गई, one kilo litre is equals to one thousand को आप क्या लिखोगे, थाउजेंड इंटू वन लीटर। ठीक, यानी कि वन लीटर जितना भी होता है, चेक कर लो, ये बिस्लरी की बॉटल है वन लीटर वाली, तो इस वन लीटर की बॉटल से अगर आपको ये टैंक भरना है, कौन सा टैंक, जिस टैंक की वॉल्यूम कितनी वन थाउजेंड लीटर है, या दूसरे शब्दों में बोलें जिस टैंक की वॉल्यूम कितना है वन किलो लीटर, मतलब इसमें वन किलो लीटर पानी आएगा, तो एक हज़ार बॉटल पानी इसमें डालना पड़ेगा। वन थाउजेंड बॉटल पानी इसमें डालोगे तो ये भर जाएगा पूरा। ठीक, तो यही चीज़ है, बस समझाने के लिए बता रहा हूं। यानी कि वन किलो लीटर क्या होता है, वन वन लीटर का थाउजेंड टाइम्स। इसलिए जब भी किलो शब्द लगेगा, ठीक, तो किलो शब्द का क्या मतलब होता है, किलो शब्द का मतलब होता है thousand times greater. One kilo litre पानी का मतलब है कि वन किलो लीटर पानी का मतलब है एक लीटर पानी का थाउजेंड टाइम ले लो, यानी कि एक लीटर वाली जो बिस्लरी की बॉटल है एक हजार बॉटल ऐसी लेके आइए तो वन किलो लीटर वाटर बनेगा। ठीक, तो इसलिए आपकी बुक में ये लिखा हुआ है क्या कि kilo shows thousand times greater, तो ये बातें आपको याद होनी चाहिए। ठीक, अब बात करते हैं सेंटी की। ठीक है, so centi shows hundred times smaller. ठीक, सेंटी शोज हंड्रेड टाइम्स स्मॉलर। अब इस बात का क्या मतलब है, आइए इसको लेंथ की हेल्प से समझाता हूं। Centi shows hundred times smaller. अब देखिए हम लोगों ने क्या पढ़ा है, हमने पढ़ा है hundred centimetre is equals to one metre. ठीक, अब मान लीजिए मेरे पास वन मीटर लेंथ का स्केल है, ठीक, ये मेरे पास वन मीटर लेंथ का स्केल है, मान लो इसका लेंथ कितना मान लीजिए वन मीटर। तो अगर ये वन मीटर लंबा है तो पता है इस स्केल में कितने निशान होंगे, इसमें हंड्रेड निशान होंगे ऐसे ही। ये वन सेंटीमीटर, फिर ये भी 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 वन सेंटीमीटर, फिर ऐसे करते करते इसमें हंड्रेड निशान होंगे। अब एग्जैक्टली मैं बना नहीं रहा हूं, आप <coughs> अंदाजा लगा लो। तो अब आपको क्या पता चल रहा है बताओ, इसकी टोटल लेंथ तो वन मीटर है, लेकिन ये वाली जो लेंथ है ये वन सेंटीमीटर है। अब बताओ देखने से क्या लग रहा है कि जब हम वन सेंटीमीटर को हंड्रेड टाइम्स लेते हैं, वन सेंटीमीटर को हंड्रेड टाइम लेते हैं, टू टाइम्स थ्री टाइम्स ऐसे करके हंड्रेड टाइम्स लेते हैं तो वन मीटर बनता है। इसका मतलब वन मीटर के कंपैरिजन में वन सेंटीमीटर जो है वो हंड्रेड टाइम्स छोटा है, दिख रहा है ना, सेंटीमीटर छोटा है और मीटर बड़ा है, दिख रहा है। तो वन सेंटीमीटर जो है या सेंट, इसीलिए आपकी किताब में लिखा है कि centi shows hundred times smaller, ठीक, स्मॉलर, ठीक। सो जो सेंटी लेंथ होती है वो वन मीटर के कंपैरिजन में हंड्रेड टाइम्स स्मॉलर लेंथ होती है, बस यही चीज है और क्या। मतलब जितनी भी वन मीटर को माना गया है उसका अगर हम क्या ले लें, वन अपॉन हंड्रेड पार्ट ले लें, मतलब हंड्रेड में से एक पार्ट ले लें, यहां से यहां तक टोटल हंड्रेड पार्ट है, इसमें से वन पार्ट ले लें तो ये वन सेंटीमीटर है। तो centimetre shows hundred time smaller, मतलब ये वाली जो लेंथ है ये लेंथ इस पूरी लेंथ का हंड्रेड टाइम्स छोटा लेंथ, हंड्रेड टाइम्स स्मॉलर है, स्मॉलर, ठीक। तो ये आपको फील होना चाहिए, ठीक है, ये हो गया, ठीक है ना। सेंटी शब्द का यूज आप जनरली लेंथ में ही करते हो, तो लेंथ से मैंने आपको समझा दिया है। फिर भी अगर आप इसको वॉल्यूम से समझना चाहते हैं या वेट से समझना चाहते हैं तब भी मैं आपको समझा सकता हूं। वेट से अगर आप समझना चाहते हो तो ध्यान दो जरा, पता है क्या, आ, वैसे वेट में सेंटी शब्द का यूज़ किया नहीं जाता है जनरली, है ना, तो हम लोग नहीं कर रहे हैं, हम लेंथ से ही समझते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, ओके, लेंथ से ही समझते हैं, क्या दिक्कत है, ठीक, क्योंकि NCERT में भी लेंथ से समझाया है। इतना समझ में आ गया। अब देखिए जरा, इसके बाद अब बात करते हैं हम किसकी, ये जो बात लिखी milli shows thousand times smaller, तो देख लीजिए हमें पता है milli shows thousand times smaller, correct. आइए इस बात को समझते हैं वेट की हेल्प से, ठीक है, वेट की हेल्प से। सो, देखिए हमने अभी अभी पढ़ा था कि वन किलोग्राम में कितने ग्राम होते हैं, वन थाउजेंड ग्राम, यानी कि kilo is thousand time greater than gram, one kilo is great.
यहाँ पे देखिए थाउजेंड इंटू वन ग्राम लिखा, सही है। अब देखिए जरा, वन किलो ग्राम का क्या मतलब है? इसका ये मतलब है, किलो का मतलब थाउजेंड टाइम ग्रेटर, तो किलो जो होता है वो वन ग्राम से थाउजेंड टाइम्स ग्रेटर होता है। और मिली का मतलब, अब देखो जरा, हमने पढ़ा है कि वन ग्राम में कितने मिलीग्राम होते हैं, थाउजेंड मिलीग्राम, यानी कि थाउजेंड मिलीग्राम मिलके वन ग्राम को बना रहे हैं, ठीक। तो इस बात को हम ऐसे भी लिख सकते हैं क्या, one thousand milligram is equals to one gram, ठीक है। अब मैं आपको एक जस्ट छोटा सा बात बताता हूं। अभी मैंने आपको बताया था बर्फी का टुकड़ा है ना, ये बर्फी के टुकड़े का जो कॉर्नर होता है, ये कॉर्नर, इसका कोना लगभग वन ग्राम का है, मान लीजिए यहाँ से कोना तोड़ा, इसका कॉर्नर वन ग्राम। तो ये जो वन ग्राम है, पता है, ये जो वन ग्राम है, अब देखो वन ग्राम में एक हजार मिलीग्राम होते हैं, मतलब ये जो वन ग्राम है, ठीक है, इसके आप कितने पार्ट करोगे, ये वन ग्राम का बर्फी का टुकड़ा है छोटा सा, ठीक, इसके आप कितने छोटे छोटे पार्ट करोगे, सोचिए इसके बारे में, सोचना पड़ेगा आपको। इसके एक हजार पार्ट करो, ये एक छोटा सा पार्टिकल, ये एक छोटा सा पार्टिकल, ये छोटा सा पार्टिकल बर्फी का है ना, ये छोटा सा, ये ऐसा ऐसा करते करते कितने, इसके एक हजार इक्वल पार्ट्स अगर किए जाएं, वन थाउजेंड पार्ट्स अगर इसके किए जाएं इक्वल पार्ट, तो हर एक पार्ट वन मिलीग्राम का होगा। अब समझ में आया कि नहीं? तो देखो इतने हमने टुकड़े किए, कितने किए, एक हजार टुकड़े, इस बड़े वाले टुकड़े के एक हजार टुकड़े किए, तो हर एक टुकड़ा जो होगा वो वन मिलीग्राम का है, तो वन मिलीग्राम इस बड़े वाले टुकड़े से वन थाउजेंड टाइम्स लेस वेट का होगा। अब समझ में आई बात? तो इसका मतलब यही चीज आपकी किताब में लिखी, milli shows thousand times smaller, ठीक। फिर से सुनिए, ये एक बर्फी थी, बर्फी का एक टुकड़ा हमने यहां से तोड़ा वन ग्राम का, उस वन ग्राम के टुकड़े को फिर से हमने एक हजार पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, इक्वल पार्ट्स में, एक हजार equal parts, one thousand equal part, जिससे कि क्या हो जाए, फिर हर एक पार्ट के वेट को हमने वन मिलीग्राम वन मिलीग्राम बोला, तो ऐसे ऐसे करके कितने, एक हजार मिलीग्राम बन जाएंगे। तो हर एक जो टुकड़ा है वन मिलीग्राम का, वो इस वन ग्राम के कंपैरिजन में वन थाउजेंड टाइम्स स्मॉलर ही तो है। यही चीज तो किताब में लिखी है क्या, कि milli shows one thousand times smaller. अब ये बातें आपको हमेशा याद होनी चाहिए, इसलिए मैंने इस टॉपिक को आपको अलग से पढ़ाया है, ठीक है स्टूडेंट्स, ओके। और आ, मैंने आपको बहुत अच्छी तरीके से यूनिट्स के बारे में पढ़ाया है और मैंने कन्वर्जन भी बहुत मेहनत से आपको सिखाया है, तो प्लीज़ कन्वर्जन्स के वीडियोस भी देखें कि मिलीग्राम को किलोग्राम में या किलोग्राम को मिलीग्राम में कैसे कन्वर्ट करते हैं, या ग्राम को मिलीग्राम में, मिलीग्राम को किलोग्राम में, या सिंपल शब्दों में बोलूं बोलूं तो मिली से सेंटी, सेंटी से मिली, या सेंटीमीटर से मीटर, लेंथ का हो यूनिट चाहे आपका वेट का, सबका मैंने कन्वर्जन सिखाया, तो प्लीज़ पीछे जाके उसको देखें आराम से हमारी प्लेलिस्ट में, आपको सारे यूनिट्स वहाँ पर अच्छी तरीके से मिलेंगे, कन्वर्जन अच्छी तरीके से मिलेगा। तो इन तीन बातों को याद रखिएगा। इस क्लास का जो कंक्लूजन है, किलो ग्रेटेस्ट होता है, मिली आपका स्मॉलेस्ट होता है, किलो शो करता है थाउजेंड टाइम्स ग्रेटर, मिली शो करता है थाउजेंड टाइम्स स्मॉलर, और सेंटी शो करता है हंड्रेड टाइम्स स्मॉलर। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आई थिंक आपको मेरी बात समझ में आई होगी। नाउ स्टूडेंट्स, अब हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए, ऑल द बेस्ट।